Hello friends, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे इस वीडियो में अडानी ग्रुप के ऊपर। अडानी ग्रुप के कुछ स्टॉक्स के ऊपर काफ़ी इंपॉर्टेंट, अ, यहाँ पर आज एक क्लैरिफिकेशन कंपनी के द्वारा जारी किया गया है, जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो आज ADANI ENTERPRISES भी काफ़ी बढ़िया तेज़ी करता हुआ नजर आया। ज़रूर वो 1800 का जो जोन है, जो रेंज है, उसके ऊपर क्लोज नहीं हो पाया, बट अगेन आज एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली और स्टॉक काफ़ी बढ़िया लेवल्स पर अभी आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। बाकी अगर आप देखेंगे आज ग्रुप के स्टॉक्स तो सब में एक बढ़िया तेज़ी थी। अडानी पोर्ट्स काफ़ी बढ़िया किया, ADANI GREEN में अपर सर्किट था, ADANI POWER, अ, तब भी तेज़ी में था, बहुत बड़ी नहीं। ADANI WILMAR भी कोई खास तेज़ी में था, लेकिन अच्छी बात है कि प्लस में बंद हुआ है। Transmission, uh, Adani total gas, upper circuit, ACC Ambuja भी आज ठीक ही करते हुए नजर आया और एनडीटीवी में भी ठीक ठाक ही आपको आज तेज़ी देखने को मिली। तो आज जो ग्रुप था वो डेफिनेटली ठीक ठाक तेज़ी में आपको देखने को मिला। लेकिन जैसे मैंने कहा, एक इंपॉर्टेंट बेसिकली कंपनी ने क्लैरिफिकेशन जारी किया है। वो क्लैरिफिकेशन अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कंपनी के द्वारा जारी किया गया है, और उसको चलिए आज हम समझ लेते हैं बारीकी से, because बहुत इंपॉर्टेंट है ये बात, ध्यान रखिएगा। जो भी क्लैरिफिकेशन कंपनी के द्वारा निकल के आता है उसका अपना एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है, because इस क्लैरिफिकेशन से पता चलता है कि हाँ, जो मार्केट में खबरें चल रही है उसके ऊपर कंपनी का क्या कहना है, राइट। तो वो समझते हैं। तो दोस्तों जो आज जारी किया गया कंपनी की तरफ से बयान, वो हम बात करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिएगा। तो देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या कही गई है कंपनी ने दोस्तों, जो आज क्लैरिफिकेशन दिया है उसमें यहाँ पे साफ-साफ जो फाइनेंशियल टाइम्स की एक रिपोर्ट निकल के आई थी उसको रिजेक्ट कर दिया है। उन्होंने कहा है कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एक दौड़ चल चुकी है कि, अ, चालू हो चुकी है कि किस तरह से कंपनी को बदनाम किया जाए, कंपनी को नीचे लाया जाए। इसकी रेस जो है वो बेसिकली स्टार्ट हो गई है, जिसपे हर दिन कुछ नया कंपनी के बारे में कहा जाता है जो गलत होता है। तो यहाँ पर देखिए फाइनेंशियल टाइम्स ने किया क्या था। फाइनेंशियल टाइम्स ने दोस्तों एक आर्टिकल पब्लिक, अ, पब्लिक किया था, आर्टिकल पब्लिश किया था। उसमें कंपनी ने, अ, जो फाइनेंशियल टाइम था उसके ऊपर क-, कह सकते हैं कि जो कंपनी ने के ऊपर कुछ खराब बातें, या फिर कह सकते हैं कि कंपनी के ऊपर ये कहा गया कि फंडामेंटल मिसअंडरस्टैंडिंग्स जो है वो कॉन्ग्लोमरेट के अंदर है, यानी अडानी ग्रुप के अंदर है। और इसी पे दोस्तों आज जो बयान दिया गया वो डेफिनेटली अडानी ग्रुप का यही था कि एक गलत रिपोर्ट है, मिसलीडिंग नैरेटिव जो है वो बेसिकली क्रिएट किया जा रहा है। अब क्या कहा था फाइनेंशियल टाइम्स ने, ये भी हम एक बार समझ लेते हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट तो यही है। तो फाइनेंशियल टाइम्स ने दोस्तों एक रिपोर्ट डाली थी, उसका टाइटल दिया था Indian data reveals Adani's empire reliance on offshore. Reliance, वो रिलायंस कंपनी वाला नहीं, बट वो रिलाय वाला, आर ई एल वाई, किस पे रिलाय करता है? ऑफशोर फंडिंग के ऊपर। ये बेसिकली उनके द्वारा कहा गया। उन्होंने कहा कि जो इंडिया का F D I remittance statistics है, इसमें almost half of the foreign direct investment जो है वो सिर्फ अडानी ग्रुप के अंदर आया है रिसेंट ईयर्स के अंदर। और ये जो रिसेंट ईयर्स की बात है वो है 2017 से लगाकर 2022।
उन्होंने कहा कि इस साल के अंदर बेसिकली जितना इंडिया के अंदर कुल मिला के एफडीआई की फंडिंग आई है उसमें से आधे से ज़्यादा जो है या फिर आधा जो है वो बेसिकली सिर्फ एक ग्रुप में गया है, और वो कौन से ग्रुप है, वो ग्रुप में है अडानी ग्रुप के अंदर। तो इस प्रकार के बड़े आरोप जो है वो लगाए गए थे फाइनेंशियल टाइम्स के द्वारा उनकी रिपोर्ट में जो 22 मार्च को निकल के, आ, निकल के आई थी। इस पे कंपनी ने साफ-साफ कह दिया कि ये जो आप रिपोर्ट दे रहे हैं वो बेसिकली गलत है, क्योंकि 45.4% जो इन्वेस्टमेंट है वो सिर्फ अडानी ग्रुप के अंदर गया। तो इस पे कंपनी ने कहा कि we understand the competitive race to tear down Adani can be alluring. मतलब ये साफ साफ उन्होंने कहा कि बेसिकली एक रेस चालू हो चुकी है कि किस तरह से कंपनी को यहाँ पे टीयर डाउन किया जाए, कंपनी को नीचे लाया जाए। लेकिन उन्होंने कहा कि हम फुली कंप्लायंट है, जो भी सिक्योरिटीज़ के लॉ है, और हम कोई भी प्रमोटर ओनरशिप और फाइनेंसिंग को नहीं छुपाते हैं। ये बेसिकली अडानी ग्रुप ने आज अपनी क्लैरिफिकेशन में कहा। उन्होंने ये भी कहा कि जो फाइनेंशियल टाइम की स्टोरी है वो सारी एक मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की जा रही है मार्केट के अंदर, और जो भी अलग सी मीडिया है जो बेसिकली इन कंपनी के ऊपर रिपोर्ट निकाल रही है वो कह रही है कि एक पॉलिटिकल इशू बना दिया गया है। और उन्होंने कहा कि हम सारी इन्फॉर्मेशन को पब्लिकली टाइम पर बेसिकली देते हैं, उसके बावजूद भी जो मीडिया रिपोर्ट्स है आजकल काफ़ी ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग मार्केट के अंदर क्रिएट करती हुई आ रही है, जिसके कारण काफ़ी कंपनी को भी इम्पैक्ट हुआ है। इसमें तो कोई डाउट नहीं है कि कंपनी को तो भारी इम्पैक्ट हुआ है, बट जो इम्पोर्टेंट है कि कंपनी की तरफ से कम से कम क्लैरिफिकेशन निकल के आया। लेकिन ये बात भी कंपनी ने भी कही कि हाँ, ये सारी जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो कंपनी के द्वारा सारी की सारी बता दी गई है, इसमें कोई छुपाने वाली बात नहीं है, क्योंकि इंडिया के अंदर 5.7 बिलियन डॉलर के आसपास का दोस्तों फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आया है। कितना? 5.7 बिलियन डॉलर। उसमें से 2.6 बिलियन डॉलर जो है वो यू जो 2.6 बी, बिलियन डॉलर है वो बेसिकली किसमें आए हैं? अडानी ग्रुप के अंदर। कितने साल में? 2017 से 2022 के बीच में। तो ये बेसिकली बड़ी बात कही गई थी। और याद ही होगा आपको कि हाल फिलहाल के अंदर काफ़ी इस बात पे एक पॉलिटिकल मुद्दा भी बना हुआ है। तो ये कंपनी जो है कह सकते हैं कि इसके ऊपर अपना स्टैंड क्लियर करती हुई नजर आई। और दोस्तों इस जवाब को बेसिकली माना जा रहा है कि ये राहुल गांधी जी के स्टेटमेंट जो उनका 20,000 करोड़ का क्लेम था कि अडानी ग्रुप के अंदर पैसा जो आ रहा है उसका भी एक कह सकते हैं आंसर देने की कोशिश की गई है, ऐसा कह सकते हैं कि यहाँ पर बताया जा रहा है। Because group ने यही कहा है कि ये जो सारा पैसा है वो ग्रुप की फर्म में आया है जब उन्होंने अपनी स्टेक सेल करी है। ये बेसिकली कंपनी ने बात बताई है कि ये हम कह सकते हैं। तो डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट बात है जो कंपनी के द्वारा आज क्लैरिफाई की गई। अब अपने आप में देखिए पॉलिटिकली तो काफ़ी ज़्यादा ये मुद्दा एक्टिव है ही है, लेकिन इस पर कंपनी का स्टैंड अप क्लियर हो चुका है।
तो ये तो दोस्त देखिए क्लैरिफिकेशन कंपनी के द्वारा निकल के आया। अब आप भी कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये क्लैरिफिकेशन सही लगा, कितना सही लगा, कमेंट में ज़रूर आप बताइएगा। अब इंपॉर्टेंट क्या है, देखिए क्लैरिफिकेशन मार्केट आज में निकल के आ गया और बाजार ने इतना कुछ खास इस पर रिएक्शन नहीं दिया, ना ही पॉजिटिव, पॉजिटिव तो कह सकते हैं कि मार्केट भी था और डेफिनेटली स्टॉक क्रिएट अगर ट्रेड कर ही रहा है तो अच्छा ही मान सकते हैं। नेगेटिव को इतना खास आपको मार्केट ने रिएक्शन नहीं दिया इस बातों पे, तो ये हम कह सकते हैं कि मार्केट इनके आंसर्स को सही ले रहा है अभी, इसमें कोई डाउट नहीं है। आज जो तेज़ी हुई है ADANI ENTERPRISES में भी ऑलमोस्ट 1800 का लेवल जिस पे स्टॉक लगातार फिसलता हुआ नजर आ रहा है, उस लेवल के करीब अब यहाँ पर जाता हुआ भी नजर आ रहा है। यही अगर आप बाकी शेयर्स की बात करें तो आज तीन शेयर ऐसे थे जिनके अंदर अपर सर्किट लगा, Adani green, Adani transmission and Adani total gas. ये तीन ऐसे शेयर्स थे जिनमें आज अपर सर्किट पे स्टॉक ट्रेड करते हुए नजर आए। तो डेफिनेटली मार्केट में हम कह सकते हैं कि अभी अडानी ग्रुप को लेकर बहुत ज़्यादा तो नेगेटिविटी नहीं दिख रही है, सब रिकवर करते हुए नजर आ रहे हैं। और अगर आप हाल फिलहाल में रिटर्न्स भी देखेंगे पिछले एक महीने के, तो ADANI ENTERPRISES जरूर छः परसेंट गिरा है, अडानी पोर्ट्स यहाँ पर छः परसेंट के आसपास गिरा है। लेकिन अगर आप ADANI GREEN की बात करते हो तो बत्तीस परसेंट के आसपास के रिटर्न, Adani POWER की बात करते तो पाँच परसेंट के मात्र नेगेटिव रिटर्न्स है। अडानी विलमार ज़रूर थोड़ा सा, अ, खराब ट्रेड किया है, बारह परसेंट के आसपास टूटा है। अडानी ट्रांसमिशन ने ग्यारह परसेंट के रिटर्न डिलीवर किए, अडानी टोटल गैस पाँच परसेंट के आसपास नीचे है। यही एसीसी अंबुजा की बात करें तो, अ, एसीसी पाँच ऑलमोस्ट पाँच छः, अंबुजा ने डेढ़ दो परसेंट के रिटर्न डिलीवर किए हैं। और अगर एनडीटीवी को भी ले लें तो एनडीटीवी ने करीबन सत्रह अट्ठारह परसेंट के डाउन ट्रेंड में है। तो डेफिनेटली कुछ शेयर्स हैं जो रिकवर करते हुए नजर आ रहे हैं, बट हाँ वो है कि बहुत बड़ी गिरावट अब आपको इन शेयर्स में देखने को नहीं मिल रही है जो पहले देखने को मिल रही थी। तो ये ज़रूर लग रहा है कि यहाँ पर जो, अ, आग लगी थी उसमें थोड़ा बहुत तो काबू पाया गया है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब कितना पाया गया है वो तो हमको आने वाले दिनों में पता चलेगा। जो सबसे इंपॉर्टेंट है सुप्रीम कोर्ट की कमेटी के द्वारा जो रिपोर्ट निकल के आएगी, मैं अगेन मैं ये कहता हूँ कि मैं मानता नहीं हूँ कि दो महीने के अंदर रिपोर्ट पूरी की पूरी आ जाएगी, लेकिन शुरुआती रिपोर्ट आ जाएगी जिससे काफ़ी ज़्यादा मार्केट जो है वो अनुमान लगा लेगा, जो अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, जिसके कारण कह सकते हैं कि यहाँ पर आगे फर्दर तेज़ी या फिर गिरावट हमको देखने को मिलेगी, क्लैरिफिकेशन मिलेगा। और कह सकते हैं लगातार आजकल तो हर दिन ही कंपनी का कोई ना कोई नया क्लैरिफिकेशन निकल के आता है मीडिया रिपोर्ट्स के ऊपर। एक और ये अच्छी बात है कि कंपनी क्लैरिफिकेशन दे रही है, कंपनी अपना स्टैंड क्लियर कर रही है, और इसीलिए मुझे लगता है कि मार्केट जो है वो डेफिनेटली इस पर भी अब फोकस करता हुआ नजर आ रहा है और एक अच्छी खासी मूव नजर आ रही है अडानी ग्रुप के स्टॉक्स में। लेकिन अभी भी ये बात ध्यान रखिएगा कि ये खतरों से खाली नहीं है शेयर्स, जब तक सब कुछ इनको क्लीन चिट नहीं मिल जाती, जब तक क्लीन चिट नहीं मिलेगी तब तक टेंशन क्रिएट रहेगी। कभी कभी ना कभी देखिए ऊपर या फिर नीचे में बड़ा उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो इस वीडियो में तो इतना ही था, होपफुली वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends.